नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं News eighteen Madhya Pradesh Chhattisgarh. आपके साथ मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है चौबीस का विश्लेषण करने का। लोकसभा चुनाव में वोटिंग ट्रेंड पर आज बात होगी। राजस्थान की Jalore Lok Sabha Seat के साथ मध्य प्रदेश की सबसे हॉट और हाई प्रोफाइल सीट छिंदवाड़ा और मंडला लोकसभा सीट की हम बात करेंगे। आखिर बीते चुनाव का वोटिंग ट्रेंड इस बार क्या कह रहा है? सबसे पहले बात राजस्थान की। Jalore Lok Sabha Seat पर इस बार मुकाबला बेहद ही दिलचस्प है, क्योंकि यहां से पूर्व सी एम ashok gehlot की साख दांव पर लगी है। उनके बेटे यहां से चुनावी मैदान में हैं। ये गहलोत के बेटे का दूसरा इलेक्शन है। बीते इलेक्शन में उनको जोधपुर से टिकट मिला था, लेकिन गजेंद्र सिंह शेखावत ने उन्हें हरा दिया था। उधर bjp ने इस बार नया एक्सपेरिमेंट करते हुए एक साधारण कार्यकर्ता को टिकट देकर चुनावी मैदान में उतारा है। तो चलिए सबसे पहले आपको Jalore Lok Sabha चुनाव का वोटिंग ट्रेंड हम समझाते हैं। तो Jalore Lok Sabha वोटिंग ट्रेंड क्या है आपको बताते हैं। दो हज़ार चार में वोटिंग परसेंटेज रहा था पैंतालीस दशमलव नौ दो नौ दो प्रतिशत। दो हज़ार नौ का आंकड़ा है सैंतीस दशमलव नौ आठ प्रतिशत। दो हज़ार चौदह में अगला चुनाव होता है उनसठ दशमलव छह दो प्रतिशत। दो हज़ार नौ के मुकाबले दो हज़ार चौदह में वोटर्स टर्नआउट बढ़ जाता है। दो हज़ार उन्नीस में ये और बढ़ जाता है और हो जाता है पैंसठ दशमलव सात चार प्रतिशत। लेकिन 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 दो हज़ार चौबीस में इसमें एक बार फिर गिरावट दर्ज की गई है। पैंसठ से ये सिमट गया है बासठ दशमलव आठ नौ प्रतिशत, यानी कि चौदह के मुकाबले तो बढ़ा हुआ आंकड़ा है, लेकिन उन्नीस के मुकाबले आंकड़ा जो वोटर्स टर्नआउट है वो कम हुआ है। तो ये है Jalore Lok Sabha का वोट प्रतिशत क्या कहता है बीते कुछ चुनावों में, वो हमने आपको बताया है। और अब आप जानते हैं वोट शेयर क्या कहता है। दो हज़ार चार में bjp, कमल का लोगो आप देख रहे हैं, bjp को मिला था अड़तालीस पॉइंट नौ आठ परसेंट, यानी कि अड़तालीस दशमलव नौ आठ प्रतिशत वर्सेस congress का मुकाबला। पंजाब देख रहे हैं तैंतालीस दशमलव शून्य एक प्रतिशत, ये था bjp का अड़तालीस पॉइंट नौ आठ परसेंट, congress का था तैंतालीस पॉइंट शून्य एक परसेंट। अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है, पांच दशमलव नौ आठ प्रतिशत दो हज़ार चार का आंकड़ा। दो हज़ार नौ चलते हैं अब, तैंतीस दशमलव छह सात प्रतिशत दो हज़ार नौ में ये वोट शेयर था जो कमल के खाते में गया, गया था। आप पूरी ऑरेंज कलर की पट्टी देख रहे हैं। पंजे को मिला था उन्नीस दशमलव छह दो प्रतिशत, यानी कि ये जो आंकड़ा है बेहद कम हुआ था। congress का आंकड़ा कम हुआ था, bjp का भी कम हुआ था। अंतर आया था चौदह पॉइंट ज़ीरो पाँच परसेंट, ये अंतर आया था दो हज़ार नौ में। अब चलते हैं आगे, बात करते हैं चौदह में। चौदह में कमल को मिले थे तिरपन दशमलव तीन पांच प्रतिशत, ये कमल का यानी कि bjp का वोट शेयर था, वर्सेस congress यहां पर अठारह दशमलव तीन दो प्रतिशत। इस सीट पर लगातार congress गिरावट यहां पर दर्ज कर रहे हैं हम। उन्नीस से आ गई थी congress अठारह पर और bjp ने गेन किया था, तैंतीस से bjp आ गई थी तिरपन पर। अंतर क्या रहा था, पैंतीस दशमलव शून्य तीन प्रतिशत का ये वोट शेयर का अंतर था। अब आते हैं उन्नीस की तरफ चलते हैं। छप्पन दशमलव सात छह प्रतिशत गए थे कमल को, congress के पास सैंतीस दशमलव पांच आठ प्रतिशत। यहां पर देखिए कमल ने आ, माफ कीजिएगा congress ने गेन किया है अठारह से congress के सैंतीस पर गेन तो bjp ने भी किया लेकिन कम किया है, तिरपन से गई है छप्पन पर। उन्नीस दशमलव एक आठ प्रतिशत ये वोट शेयर का अंतर रहा है। बढ़ते आगे Jalore Lok Sabha में आ, जीत का मार्जिन अब आपको समझा रहे हैं हम। दो हज़ार चार में उनतालीस हजार एक सौ बयानवे वोटों का अंतर रहा, जीती थी यहां पर bjp का उम्मीदवार ने जीत हासिल की थी। दो हज़ार नौ में इक्यासी हजार एक सौ इकहत्तर, देखिए बढ़ा है यहां पर। चौदह में तीन दशमलव आठ एक लाख हो गया था, हजार से सीधा लाख, वो भी तीन दशमलव आठ एक लाख हो गया था। उन्नीस में कम हुआ था लेकिन दो दशमलव छह एक लाख, दो लाख इकसठ हजार वोटों का मार्जिन रहा था। अब चौबीस में क्या रहेगा, सभी की निगाहें हैं। कौन कब सांसद रहा वो आपको बताते हैं। सुशीला बंगारू bjp से दो हज़ार चार में यहां पर सांसद बनी थी। देवजी पटेल दो हज़ार नौ में सांसद बने थे। देवजी पटेल ने रिपीट किया था चौदह में, तीसरी बार देवजी पटेल दो हज़ार उन्नीस में। अब चौबीस में यहां पर कमल खिलता है या कुछ और होता है, पंजा मजबूत होता है, इस पर निगाहें सभी की लगी हुई हैं। लेकिन इस वक्त एक आम से कार्यकर्ता को bjp ने इस बार दाव लगाया है लुम्बाराम चौधरी पर। साधारण कार्यकर्ता गहलोत परिवार के आगे साख बचाने को लेकर यहां पर चुनौती बनी हुई है। वैभव गहलोत यहां पर एक बार साख बचा पाते या नहीं, ये देखना दिलचस्प रहेगा। चार तारीख को तस्वीर साफ हो जाएगी। बढ़ते हैं आगे, राजस्थान की बात कर ली, अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की। सबसे हॉट और high profile seat Chhindwara. Chhindwara Kamal Nath का गढ़, congress के लिए मजबूत किला। कमलनाथ परिवार यहां पर बसा हुआ है। कमलनाथ परिवार का प्रभाव छिंदवाड़ा के हर हिस्से पर देखा जा सकता है, क्योंकि यहां से सबसे ज्यादा नाथ परिवार के सदस्य ही चुनाव जीतकर दिल्ली पहुंचे हैं। कभी कमलनाथ तो कभी उनकी पत्नी यहां से चुनाव जीती हैं। कमलनाथ के बेटे यहां से दो बार चुनाव जीते हैं और तीसरी बार मैदान में हैं। उधर bjp ने विवेक बंटी साहू को मैदान में उतारा है, जो विधानसभा चुनाव हारे थे।
छिंदवाड़ा का वोटिंग ट्रेंड क्या कहता है, आइए वो देखते हैं बड़ी स्क्रीन पर। दिखाइए छिंदवाड़ा का वोटिंग ट्रेंड। ये है दो हज़ार चार में पैंसठ दशमलव नौ दो प्रतिशत यहाँ पर वोटिंग हुई थी। दो हज़ार नौ में इकहत्तर दशमलव आठ पांच परसेंट यहाँ पर वोटिंग हुई थी। चौदह में अठहत्तर दशमलव नौ नौ परसेंट वोटिंग हुई थी। उन्नीस में बयासी दशमलव चार दो प्रतिशत यहाँ वोटर्स टर्नआउट हुआ था और चौबीस में उनासी दशमलव आठ तीन प्रतिशत यहाँ पर वोटर्स का टर्नआउट देखने को मिला था। अब वोट शेयर क्या कहता है, कमल के पास गए बत्तीस दशमलव चार पांच प्रतिशत दो हज़ार चार में, पंजे के पास गए यानी कि congress के पास गए चालीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत, अंतर रहा आठ दशमलव चार चार प्रतिशत का। दो हज़ार नौ की बात करते हैं, चौंतीस पॉइंट सात नौ परसेंट रहा bjp के पास, congress के पास रहा उनचास पॉइंट चार एक परसेंट, अंतर रहा चौदह दशमलव छह दो प्रतिशत। चौदह की बात करते हैं, चालीस दशमलव शून्य एक प्रतिशत वोट शेयर रहा bjp को, congress को मिला पचास दशमलव पांच चार प्रतिशत, अंतर रहा दस दशमलव पांच तीन प्रतिशत का। उन्नीस में congress bjp के पास गया चवालीस दशमलव शून्य पांच प्रतिशत, congress को मिला सैंतालीस पॉइंट जीरो छह परसेंट, अंतर रहा तीन दशमलव शून्य एक प्रतिशत का। ये वोट शेयर का हमने आपको बताया। अब बात करते हैं मार्जिन की। दो हज़ार चार में congress जीती तिरसठ हज़ार सात सौ आठ, तिरसठ हजार सात सौ आठ वोटों का अंतर रहा। दो हज़ार नौ में एक लाख इक्कीस हजार रहा congress, चौदह में एक लाख सोलह हजार, दो हज़ार उन्नीस में सैंतीस हजार छह सौ छत्तीस। जी हाँ, उन्नीस में ये आंकड़ा सिमट गया था, बहुत कम हो गया था, इसीलिए bjp लगातार कह रहे थे कि हम इस सीट को भी अपने पाले में लेकर रहेंगे। होता है नहीं, देखना होगा। कमलनाथ चार में सांसद बने थे, नौ में सांसद बने थे, दो हज़ार चौदह में नकुलनाथ, उन्नीस में नकुलनाथ और अब चौबीस में कौन होता है, यही सब गेस वर्क कर रहे हैं। bjp ने अपनी पूरी मशीनरी यहां पर लगा दी थी, congress ने ये कहा था, लेकिन क्या वाकई ऐसा होता है? ट्रेंड देख लेते हैं एक बार। bjp कुल चुनाव जो हुए थे वो अट्ठारह चुनाव छिंदवाड़ा में अब तक हो चुके हैं लोकसभा के, जिसमें से congress सत्रह बार congress का सांसद यहां से चुना गया है, लेकिन सिर्फ एक बार उन्नीस सौ सतहत्तर में सुंदरलाल पटवा यहां से जीत कर आने में कामयाब रहे थे। जाति समीकरण आपको समझा रहे हैं। एस सी जो वर्ग है ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत, एस टी छत्तीस दशमलव दो प्रतिशत, मुस्लिम चार दशमलव सात प्रतिशत। ये जातिगत कैलकुलेशन है छिंदवाड़ा सीट की। मुकाबला किसके बीच हुआ है इस बार? नकुलनाथ congress से, विवेक बंटी साहू bjp से। विधानसभा चुनाव हारे विवेक बंटी साहू, लेकिन bjp ने छिंदवाड़ा सीट पर विवेक बंटी साहू पर ही विश्वास दिखाया, भरोसा दिखाया, इसलिए मैदान में उतारा।
दो खास मेहमान छिंदवाड़ा इस हाई प्रोफाइल सीट पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं। शिवम मेहता हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, सरमन नगेले जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है। सरमन नगेले जी, यही सवाल लेकर आपके पास आती हूँ सर।
जी बताइए अपर्णा जी।
सर यही सवाल मेरा कि कमलनाथ के गढ़ में bjp ने जिस तरह से प्रचार प्रसार किया, हमने देखा बड़ी संख्या में कमलनाथ के करीबी शामिल हो जाते हैं bjp के अंदर, लेकिन क्या ये तमाम प्रयास लग रहा है कि सार्थक हो पाएंगे? सुंदरलाल पटवा वाला इतिहास दोहरा पाएंगे विवेक लाल विवेक बंटी साहू?
देखिए अपर्णा जी, जहां तक मेरी जो राजनीतिक समझ है वो पिछले तीस पैंतीस साल से मैं भी जर्नलिज्म में हूँ, इसमें पूरी तरीके से शंका है कि ऐसा हो पाएगा सतहत्तर वाला, क्योंकि मैं आपको बताऊं स्वयं कमलनाथ जी ने, मैं थोड़ा संदर्भ दे दूं, ये कहा है क्योंकि छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र आदिवासी बाहुल्य लोकसभा क्षेत्र है और कमलनाथ जी ने लगभग पैंतालीस वर्ष अपने पूरे जब वो
रुक रुक कर।